केंदर की मोदी सरकार ने नागरिक्ता संशोधन कानूं CAA का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है लोगसभा चुनाओं से पहले केंदर सरकार का ये बड़ा कदम है इसके तहट अब तीन पडोसी देशों के अल्प संख्यकों को भारत की नागरिक्ता मिल सकेगी इसके लिए उन्हें केंदर सरकार द्वारा तैयार किये गए ऑनलाइन पोर्टल पर आवेदन करना होगा उधर केंदर द्वारा अधी सूचना जारी किये जानी के बाद दिल्ली उत्तर समेट कई राज्यों में सुरक्षा बढ़ा दी गई है आपको बता दें CAA की अधी सूचना जारी होनी के बाद आयोध्या के संतों ने इस पर अपनी अपनी प्रतिक्रिया दी है तो आईए जानते हैं संतों से कि उनका क्या है कहना CAA को लेकर सिये को लेकर सरकार ने अधिस्तूचना जारी किया है मैं मोदी जी को साधोबा देता हूँ अब जो पाकिस्तान और बांगलादेश से हिंदू पीरित आकर हिंदूस्तान में बसे हैं लेकिन अभी तक उनको नागरिकता नहीं मिल पाई है आकर मुसल्मानों के लिए संतावन कंट्री लेकिन हिंदू जाये तो कहा जाये आप देख सकते हो क्या विडंबना है हिंदूस्तान की रोहिंग्या मुसल्मान बांगलादेशी घुसपठी भारतमा के रह सकते हैं इनके प्रकारेन वो रासनकार और अधारकार बनवा कर नाग अभी तक उसको नागरिक्ता नहीं में पाई है लेकिन आभार वेक्त करता हूं मोदी जी का कि अब उनको नागरिक्ता मिल सकती है तो बहुत बहुत बढ़ाई मंगल कामना अब तो सोनिया जी के परिवार को भी नागरिक्ता मिल सकती है क्योंकि हिंदू के अलावा मुसलिम भर्क को छोड़ कर अन सभी धर्म के मानने वाले को नागरिक्ता हिंदुस्तान में मिल सकता है तो अब तो सोनिया जी के लिए भी बल्ले बल्ले है उनके भी रिष्टेदार आके हम नागरिक्ता ले सकते हैं जैसियराम बहुत अच्छी बात है बड़ी आनंद की बात है, बड़ी प्रिशनता है। आज की हमारे देश में यह लाग हो गया है, अर्थात शामान नागरीख संगीता, अर्थात सामान सब के लिए एक मार्ग हो गया, एक रास्ता एक कानून एक परकार के सारी विवस्ता इसे बहुत सुन्दर है कि इंसरकार ने जो किया है एश्रेक के इंसरकार को भूरी भूरी धन्य बाद देता हूँ कि जिसकी परम सकता हुई और आज से नहीं बहुत दिनों से मांग रही यहां तक कि जब कांगरेश सरकार रही तब कहा तो उनों ने किया था हम तो हमारे दो यह निश्चित किया था अब हो गया कि जो भी नियम आज के जो सामान नागरी शंगिता लाग वही है वो सब के किसी बर्ग के लिए किसी एक के लिए नहीं है सभी के लिए है देश भर के लोगों के लिए है यह बहुत प्रिश्चिता है बहुत आनंद की बात है और यह अहलाग हो गया है और मैं समझता हूं कि हमारे देश बासी सभी इसको पालन करेंगे और पालन करने के साथ साथ इस सर्विजन सुखाय सर्विजन हिदाय सबके साथ सबके विकास है देखिए जो विरोज करते हैं गलत करते हैं और क्यों उनके लिए जो पहले से है कि छोटा परिवार सुखी परिवार कम परिवार रहते हैं सुखी रहते हैं सबकी पढ़ाई लिखाई आवास सारी विरोस्ता ह हो जाती हो वह आवाधिक होते हैं तो वह गरीबी के रेखा में आते हैं तमाम प्रकार के उनकी समझाय होती है इसलिए किसी को भिरोध नहीं करना चाहिए जो भिरोध करते हैं घलत है